लो किचन वालो प्रेंड्ज Dalai들 के सामच मेचान कारी दो वानगे है ciao इसामच वहें ऐसे नगुने में देख लिए ताईब एक वाव टीकार आप गोलिक रे अगारे दा निम्हारों है जब अच्छे से चला जाए पास्टो ग्राम चिकन के लिए पास्तो ग्राम राइस यूज कर वह हूँ जिसको की हमें 15 अमिनिट पहले बीगोगे रपना है और फिर इसे बॉल करना है राइस को कैसे बॉल करना है इसका वीडियो मैंने पहले ही मेरे चानल पर अप्लोड कर तीन बड़ी प्यास फ्यूवी अब जब आम बिव्यानी कॉर्मा बनाते है तो इसमें फ्यूवी प्यास बहुत ही साथा जबर भी होती है तो प्यास को परफेक्टली कैसे प्या किया जाए इसका भी वीडियो मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर रखा है आप अगर चाहे मैं इसके लिंक प्रिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूउंगी यह प्यास लेवी है मैंना इसके अनावा धे में कुछ हऊः भड़े मसाले और गळे मासाले है यह अब कोई भी भीयानी मसालण ले सकते है बहा कश हमेंने लेल लिया है 150 पूं प्याती प्यास 1 इक प्रच बीच में से कट कर लिया है आप तीखा अपने हिसाब से कमजादा कर सकते हैं खड़े मसालों में हमें चाहिए तेजपत्ता चावेती ले लेंगे दो बड़ी लाइची तो हवी लाइची दालचीनी तीन से चाव लॉंग तीन से चाव काली मिर्च तो यह हमने खड़े मसाले द सकते हैं गार्च चाहिए और बियानी टेस्ट बढ़न के लिए हमने पुदिनऑ ले यह लेंके या पुदिना आपके टेस्ट के शाव forwards के सहां से कमजादा कर सकते हैं नियए डेकी के गीजिता अप शूस्या नियिता तेस्ट के ठेस्ट सकते हैं शाहिए नि l cultivated fat has learn रिजहाभर नहीं पेक के साहई के साव पाल जी झाहओ . जुलदी झाले जरेनerson चीकन एसे के लिए तो श्टक्रप है। 2 आए हो जाए करें। चिकन को मैमनेट करने के लिए यहां पर मैं इसमें डाल दूंगी अध्वक अवलसून की पेस्ट शाथी डालेंगे टमाटर दही डाल देंगे इसमें दही को अच्छे से पेट ले ताकि इसमें कोई लंप सनगा है अब हमने जो पाउडर मसाले लिए थे वो पाउडर मसाले लिए अधाल दाले है करें वसके नमक मुर्च आप अपकी हिसाब से कमजादा कर सकते हैं साथी अब हम इसमें डालेंगे प्यास प्राइट पाहस कि एसको हातों से ठोड़ असा से मसल के रालें पुदिना पति यह पूदीन पति को आप हातों से तोड़के डाल सकते हैं और अगर चाहे, तो पुरीना पत्ती अधाया और हवी मूचकी पेस्ट पना कर इसे डाल सकते है। अब अब हम इसमें डालेंगे हवा धनिया। देखिए अब हमने सावी के सावी हमावी जो इंकुडियास दाल दिये हैं, खड़े वसाले बच रहे हैं, जिसको कि हमें फ्वाय करते वक टाल देना है, अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब अगर चाय तो अपने हाथों के मदद से मिक्स कर सकते हैं, ताकि ये सब अब जाता मैविनेट होगा, उतना ही साथा खाने में टेस्टी लगेगा, तब इसे एक गंटे के लिए लग देते हैं, तो यह देखिए, एक से देड गंटा हो चुका है, अब हम चलते हैं, इसे बनाने की तरह, तब बिव्यानी बनाने के लिए, यहां पर मैंने एक जला अब आ ग्रम ना इसमें और मैं आपके बताया था, मैं तैल और घी दोनों यूज करने वाली हूँ तो तो तेल और गी मैं इसमें ताल तो जाल जाल की यह दो शृआ मैं पर बनेंगे टाल चुके हैं, अब हम आदम ने पाख माइचे से उतर जाल जाएं आब एसमें आदा म तो यह देखिए यहां पर मैंने सारा के सारा मैगनेटर चिकन इसमे टाल दिया है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे मिक्स करने के बाद हम इसे ढप कर भीमी आज पर 10-15 निट तक के पपने के लिए छोड़ देना है तो यह देखिए मैंने से बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसे एक लिड़ से ढखेंगे और ग्यास की फ्लेम लो रखेंगे लो पर हमें इसे ढख कर भीमी आज पर 15 निट तक के पका लेना है ताकि हमाव जो चिकन है वो टेंडर हो जाए और सारे मसाले जो है उसमें ति इसे टेंट ऊका उचल रहे हूँ दैकर आए बया मित अपर शुक ज़ूर से घ्ल में को ध। जैकaj का जो ने ज़िए फूर कलव डाले लेकिन यहां पे चिकन के पीसस पर डाल रही हूं कि जब हम इसे सब करते हैं तो जो पीसस है वो दिखने में बहुत ज़धा अच्छे दिखते हैं यहां पर मैंने फूर कलव डाल दिया है मैंने थोड़ी सी फ्राइड ओनियां डाल देंगे पहल पूदी ना पत्ती को हातों से थोड़ा सा तोड़के डालेंगे अब हमने जो वाइस पूल करके रखे थे हूं यहां पर राइस को डाल देने है अगर बहुत अच्छी बिव्यानी खाना चाहते हो तो यहां पर एक बात का हमें खासयान रखना है राइस को हमें प्रेस नही निजरी के स्काषए निलिए ऊपंदों तरी साहँ एंकने उपर से लिएक शाय। इस से सब्सक्राइब जाए लिए डाले झाई है इस सद्यों के अगर टाल सकते हैं आपिर कुछला टालने हुए यह सब्सक्राइब तेसी की डाल दिया है हरा धनिया पुदिनापती डाल देंगे यहां पर तो यह देखिए बिव्यानी की कार्निशिंग पुए चुकी है अब हम इसे एक लिए से ढगतेंगे अब इसे ढगकर हमें हाई फ्लेम पे पहले दो मिट तक के पकाना है उसके बाद क्यास के फ्लेम कर पर देंगे या लो कर देंगे यहां प्लेम पर इसे 7–8 मिर्ट तक के पका लेंगे तो यहां-अब हमें इसे प्रेशिंट के पकालेंगे जीएमारी फिरियानी हर बनकर तब Bürकुल ताहरे गश्कॉगेर, देख सकते हैंं हमारी गर्म पर तब पॉर बिवियानी बने बिल्कुल तैया है और इसे में निकाल लिया है उन्हें जो चिकन की पीसेस पर फूड़ पूल डाला था आप तेख सकते हैं उसके वज़े से चिकन की पीसेस को जो है बहुत ही अच्छा सा कलर गया है तो हमारी बहुत डिलिशियस बहुति सिंपल और विक रेसीपी त्यारे त्यारे आप इसे एक बार जबर ट्राइ किजेगा और मुझे कमें जबर पता होना कि आपकी रेसीपी कैसी बने थी तो इसे ट्राइ कीजिए जाथ सेसाथ अपने फेर्ड्स और फामिल्यों में शेव क अगर आपको मेरी वेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें कल फिर मिलते हैं एक नई डिश के साथ तब तक के लिए हपी गुकिंग